कि अरे कितने जाले हो गए हैं इस लिफ्ट में ग्राणी सारे काम मुझसे करवाती रहती है ऐसे नहीं कि थोड़े से काम इस बुढ़ा ले इप बढ़्रे खापिके बस खटिया तोड़ता रहता है या पूरा दिन अवारा गर्दी करता रहता है अभी मेरा एक काम ख़तम नहीं हूआ यह बुढ़िया मुझे चार काम और बताने आ रही होगी आया ग्रैनी हाँ ग्रैनी बिटवा देख मेरा नेकलेस अरे वाँ ग्रैनी क्या ब्यूटिफुल हार है यह तो बिल्कुल रानी महरानी हो वाला लग रहा है कहां से चुराया क्या बोला मेरा मतलब है कि यह आपके बाद कहां से आया मैंने कभी देखा रहे ना आपको इसे पहने होगे बिटवा ये नेकलेस मेरे मॉन डैड ने मुझे मेरे शादी में दिया था वैसे ग्रैनी आप इसे पहन के कहां जाने वाली हो बिट वो हमारे college friends की reunion party होने वाली है वहां मेरे सारे ex-boyfriends, मतलब सारे friends आने वाले है तो ये necklace में वहां पहन के जाने वाली हूँ और वहां मैं अपने खुपसूरती से सब को चला के राक करने वाली हूँ और ध्यान रहे, तू और तेरे grandpa मेरे necklace से दूरी रहना मेरे necklace मुझे जान से भी प्यारा है अगर इसे कुछ हुआ ना, तो तुम दोनों की care नहीं जलब जल्दी से खाना बना दे ठीक है ग्रावी, necklace कपड में रख्या जाती हूँ आया मेरे खटी चूरन की गोलियां पता नहीं कहां चली गई बेबी से मैंने चुपा के यान रखी थी यूगि वो एक नमबर की चटोरी है सारा पैकिट एक बार में ही चट कर जाती है खटे चूरन की गोलियों को याद करके ही मुँ में पानी आ रहा है पता नहीं पैकिट कहां चला गया अरे, ये कैसी आवास थी? हाई मोरी माईया, ये मेरे जानू को क्या हो गया? ग्रैन्पा, ग्रैनी, क्या हुआ ग्रैन्पा को? लगता है पिना खाए कमजोरी से ब्योश हो गया मेरा जानू अरे, ग्रैनी, बुढ़ा हूँ तो पूरा दिन चलता है रहता मेरा मतलब है कि पूरा दिन खाते रहते हैं ना ग्रैन्पा उन वो कमजोरी कैसे होगी चल जल्दी से मेरे मदद कर ग्रैन्पा को बैट पे लिटा देते हैं हाँ हाँ चलो ग्रैनी ग्रैन्पा को होश आ गया अले मैं तान हूँ मैं ताहूँ अरे ग्रैन्पा क्या फाल तू एक्टिंग कर रहे हो हर बार ना सेम ट्रिक काम नहीं आती तुने बिल्कुल ठीक बोला बिटवा ये अपनी गटी एक्टिंग की वज़ा से कॉलेज प्लेज में कभी स्लेक्ट भी नहीं होता था इसे हमेशा पेड़ा पत्तर बना कर पीछे कड़ा कर देते थे ओ नो आप कौन हो आंटी अरे ये मुझे आंटी क्यों बोल रहा है और भाईया आप कौन हो ग्रैनी कहीं ग्रैन्पा सच में अपनी आदाश फिर से तो नहीं भूल गए ग्रैनी कि अदाश तो फिर से चली गई है भीटवा ना ये गिरा ना इसे जोत लगी फिर इसंकी आदाश कहसेचली गई ग्रैनी अविल गई थोड़ देर पहले कुछ गिरने की आवाज आई थी मुझे ममी के पाच जानो है कून तो आपको याद है लास्ट टाइम जब ग्रैंटपा की आदाश गई थी तो आपका डंडा खाकर उनकी आदाश वापिस आगई थी तो वापिस उनको डंडा मारो ना गांदर भाईया, आप मुझे माल ले की बात का ले हो, मैं ममा को आपकी शिकायत लगाऊंगा ममा, ममा चाकलेग खानी यह तो भी खानी है, चुपो जाओ, हाँ, चुपो जाओ ओट है बाईया देखो तो ज़रा इसको, ग्रैंटपा के रूप में भी तंग करता है अब बच्चे के रूप में भी खुन चूच रहा है बुड़ी आंटी, यह बाईया का नाम क्या है अरे यह तो हमारा बिटवा है अल मेला नाम क्या है अरे यह बुड़ो तो बच्चे के रूप में भी चीची, चाचाची, चीची तुम्हारा नाम, तुम्हारा नाम है चीची हैं, यह कैसा नाम है ग्रानी, अब ग्रान पाक कितो क्यूट लग रहें बच्चे की रूप में तो कुछ क्यूट ही नाम रखना पड़ेगा ना चीची बिटवा भाईया, अले ओ बिटवा भाईया, कहाओ अरे क्यों गला फाड़ रहा है यह बुड़ो बिटवा भाईया आबया क्यों चिला रहा है बै मेरे मताबय की, क्या हुआ चीची, क्यों चिला रहे हो चलो गोला गोला खेलते हैं आबया तेरे पास तो काम ने, मैं पास 36 काम है मेरे मताबय की, चीची, मुझे काम करने मैं तुम्हार सार ने खेल सकता आप काम नहीं करोगे तो कौन करेगा? बुढधी आंटी अरे पगले, मैं कोई काम नहीं करने वाली गंधी आंटी, मैं मारूँगा मैंने बोला ना आप काम करोगे तो आप ही करोगे वरना मैं रोऊँगा अच्छा अच्छा ठीक है, सारे काम मैं ही करूँगी अरे बढ़ हो के पगलाने से तो मेरी लॉटरी खुल गाई चालो बिटुआ भया, खेलते हैं चले-चले, चिची, घोडा-घोडा, खेलते हैं आरे ने-नी, बढ़ हगो तो इतना भारी है, मेरी फीट दोर देगा ने-नी, छुपा-छुपी खेलते हैं तुम मुझे ढूंड़ो मैं जाकर छुपता हूँ जाकर सोजाता हूँ बड़ो दूरता रहेगा अरे चिच्चे क्यों रो रहे हो बुड़ी आंटी जोर के तत्ती आई है बिटवा जरा सुनतो क्या हो अक राणी बिटवा तेरे ग्रैनपा को पूपू आई है तो तो क्या इसे हगने ले जा अरे नहीं नहीं ग्रैनी आई रे आई रे जोर के तत्ती आई रे जल्दी चलो अच्छा ठीक है चलो चिची चलो अच्छे से दुलवा भी दयो यह बुड़ो पिछले डेट घंडे से बैठा है इसका भी तक काम नहीं हुआ इस बुड़ो की जहरी लिग आस बर्दाश्ट करने से अच्छा तो मैं ग्रैनी का तंटा खालू ग्रैनी बिटवा चिची को लोरी गा के सुला दे ठीक है क्रैनी सुला देता हूँ तब तक मैं सारे काम निप्टा देती हूँ अरे काम करकरके मैं तो थाग गई भाई शाब चलो चलो चीची सोजाओ पहले लोरी सुनाओ फिर सौँगा अच्छा ठीक है चंदा मामा दूर के कुंडी मत खड़का आओ राजा सीधा अंदर आओ राजा फूल बिछा पर्फ्यूम लगा के गाने भी आपने जैसे सुनता है मैं भी जाकर थोड़ा रेस्ट कर लेता हूं इस बुड़वने तो मुझे तंग कर दिया है चलो गाने सुनकर मैं भी अपना मूझ ठीक कर लेता हूं लेकिन मेरा हैडफोंस तो उपर वाले कमरे में मेरी खटे चूरन की गोलिया कहा चली गई बहुत मन कर रहा है खटे चूरन की गोली खाने का जब से पागल की एक्टिंग कर रहा हूँ मुझे कितनी अटेंशन मिल रही है सब मुझे राजा जैसे ट्रिट कर रहे है मैं सचाए किसी को कभी पता नहीं चलने दूगा तो ये बुढ़ाओ इतने दुनों से एक्टिंग कर रहा था जरूर इसने कुछ कांड किया है लेकिन इसने क्या किया है ये मुझे पता लगाना पड़ेगा चीची आप तुझा खाटी चूरण के गोली मा खिलाओंगा चलो चलो चीची दुद्धू खतम करो नई बुद्धी आन्ती अरे बंदरी का दुद्ध निकाल के लाई हूं ग्रानी तो बोरी ची बुढ़ाओ को एक्टिंग नहीं आती लेकिन इसकी एक्टिंग तो देखो अवार्ड वीनिंग परफॉर्मेंस है बुद्धी आंटी निन्नी आई है जा बिटवा मेरे शोना को लोरी का के सुला दे ओके ग्रानी मैं चिच्ची को बहुत अच्छे से सुला दूँगा भाया जब तक आप लोरी नी सुनाओगे मैं नहीं सूँगा अच्छा नहीं सुएगा अब नीद आ रही है बहुत जोल की भाया अब सोजा मैं तो बिलकुल ठीक हूँ तू कैसा है रे चुटुआ जिद्धी ग्रैंटपा हाँ हाँ मैंने सुन लिया है बुढव पगला गया है न फिर से अरे कुछ नहीं हुआ उस बुढव को ग्रैंटपा एक्टिंग कर रहा है काबर में जाने के उमार में बुढव एक्टिंग कर रहा है मकारी तो इनके नस नस में बड़ी पड़ी है लेकिन दिद्धी मुझे समझ नहीं आ रहा है कि ग्रैंटपा ने ऐसा क्या कर दिया कि उनको ये एक्टिंग करनी पड़ रही है जरूर बुढव कुछ कान करके बैटा है अब सचाई पता करने के लिए तुझे ये करना है कि अरे क्या बात है स्लेंडिरा दिद्धी मैं तो आपको निरा मुर्ख समसता था का बोला? अरे काका जी तो बहुते सातिर निकले क्या मगरु भाई आपने सब सुल लिया? जी आप इसके बारे में किसी को कुछ में बताना प्लीज टैंसन मत लीजे किसी को भी कानो कान खबर नहीं होने देंगे बट आइम वेल डिश पॉइंटेड विड काका जी भाई तो चलो मगरु भाई चलता हूँ अपने प्लैन को अंजाम देने के लिए अल दी बेश्ट भाईया जी शी यू ओके बाबाई हाई बिट्वा हाउ यू पाई लागो बार्भी ग्रानी गाड ब्लेसिव मौममा अरे बार्भी कैसे आना हुआ आई हू जीजू पे हसने मलब हाल चल पूछने अरे सालिस आई बार्भी क्यों आई है मुझे तो बहुत डर लग रहा है भाईया ये शुंदर्सी लड़की कौन है चच्चे ये तुम्हारी मंगेतर है इससे तुम्हारी ना जल्दी शादी होने वाली है सब कुछ पता चल जाएगा अच्चा अच्चा ठीक है आओ बार्भी अरे ये मैं कहां फस गया जीज अब मैं इस नाटक को असलियत में बदल दूँगी और तुम से शादी करके सारी प्रॉपटी अपने नाम करके तुम तीनों को इस घर से लाट मारके बाहर निकाल दूँगी फिर आएगा मज़ा ओ नो अरे बार्भी ये तुम क्या बोल रही हो वही जो तुने सुना चेची अरे मैं तुमारा जीजू हूँ मैं तुम से शादी नहीं कर सकता जाना वह जानू तुमारी आदाश तो वापस आ गई जाना मेरी आदाश नहीं गई थी मैं तो एक्टिंग कर रहा था क्या तुम नाटक कर रहे थे ग्रैनी मुझे पहली पता चल गया था कि ग्रैन पर एक्टिंग कर रहे हैं ये मैन के मुह से खुदी उगलवाना चाता था खटे चूरन की गोले ढूरते समय मेरे हाथ से गिरके तुम्हारा नेकलेस टूट गया मैं बहुत डर गया था तुम अपने नेकलेस को लेकर हद से जाधा पोजेसिव हो तुम बहुत मारती इसलिए मैंने अक्टिंग की वो नेकलेस तुम से नहीं मुझसे टूटा था कबड में रखते समय मेरे हाथ से गिरका टूट गया था और तुम्हें लगा तुमने तोड़ दिया लेकिन अब मैं उसे ठीक करवा चुकी हूँ अरे क्या क्रैनी आप भी अगर आप पहली पता देतें कि आप से नेकलेस टूटा तो बिचारे ग्रैंपा को इतनी अक्टिंग करनी भी पड़ती मैं जाना को दुखी नहीं देख सकता था इसलिए मैंने पागल बनने की अक्टिंग की इस बुढ़ों के नाचक के चक्कर में मुझे एक्टिंग करने के लिए यहाँ पे आना पड़ा आज मेरी माई जी अबूतों के साथ देख थी जो की कैंसल हो गई वो बहुत नराज है उसे जाके मनाना पड़ेगा लेकिन बेबी तुमने एक्टिंग कमाल की की इस चक्कर में काम करकर के मेरी कमा टेटी हो गई लंबे-लंबे कीडे पड़े तुमें लेकिन मुझे तो मज़ा आगा ग्रैनी बैट बैट के क्या मस्त मस्त खाने का मिल रहा था क्या यहाँ काम करकर के मेरी हालत कराब हो गई और तो इंजॉय कर रहा था तेरी तो वीडियो हर दिन संडे टू फ्राइडे सुबे साड़े नौ बजे आएंगी शॉट्स और सैटेडे को दुपहर बारा बजे शॉट्ट फिल्म अगर आपको यी वीडियो पसंद आए तेस वीडियो को लाइक करें शेर करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन भी दबा दें और सब्सक्राइब करें टू मोहतमीत